हर रोज एक नई कहानी देखने के लिए चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन दबाना ना भूलें होली का त्योहार खुशियों का त्योहार इसलिए भी कहा जाता है क्योंकि होली में लोगों का बचबन और चोलुबलापन जाग जाता है ऐसा ही कुछ गुँजन की बहूर रिंकी के साथ भी हुआ था जब उसे होली को लेकर एक आइडिया आता है और वो गुबारों में पानी भर कर लोगों को फीकने लगती है लेकिन उसका अनजाम क्या होता है जानेंगे इस कहानी में गुजन की बहूर रिंकू अभी से ही होली के लिए काफी ज़दा एक्साइटिड थी वो ऐसी में होली के त्योहार में क्या बनाएगी और कैसे अपनी होली मनाएगी इसको लेकर रिग को अपनी सास गोंजन से कहती है मा जी आपको पता है इस बार की होली के लिए ना मैं बहुत ही एक्साइटीड हूँ क्योंकि ना ये मेरी पहली होली होने वाली अपने ससुराल में तो आप मुझे बताईए कि होली में क्या क्या बनाएगी इस बार की होली हर साल की तरह ही मनेगी बस फर्ब इतना है कि उसमें तू भी शामिल होगी और जो बनाया जाता है वो सबी बनाया जाएगा अगर तू होली और तरीके से मनाती है, सबके साथ खेल कर तो तू बता दे, यह तेरा ससुराल है, और यहाँ होली तो तू नहीं मनाएगी, अपने पती और सास के अलावा किसी और के साथ, मा जी, होली के तो हार बर तो हर कोई एक दुसरे को रंग लगाता है, क्या आप मुझ आती है, कि उसकी भले ही यह पहली हो, लेकिन रवी को हली बिलकुल पसंद नहीं है, और वो रिंकू को किसी और के साथ होली खेलने से जरूर मना करेगा, बेर शाम जब रवी घर आता है, और रिंकू रवी से पूछती है, तो रवी भी उसे किसी और के साथ होली खेलने से म खेलते हैं और बहार शोर शराबा जादा होता है लेकिन मुझे तो होली बहुत पसंद है मुझे तो खेलनी है होली मैंने तुम्हें मना कर दिया तो मना कर दिया बागी अगर तुम घर से बहार निकली न तो मैं तुम्हें हमेशा के लिए घर से बहार निकाल सकता हूँ अब ह थी लोगों पर गंदे पाने के गुबारे मारना और वो अपनी सास के साथ मारकेट जाकर चोरी चुपके बहुत सारे गुबारों के पैकेट ले लेती है और अगली दिन सुभा अपनी सास के उठने से पहले ही रिंकु उसमें किचड का पानी किसी नाले का पानी और कलर वाला पानी भर कर बाल्टियों में रख कर छुपा देती है और जब गुंजन घर पर नहीं होती तब रिंकू आने जाने वाले लोगों पर गुबारे माती है और इसी दोरान गुंजन की पडोसन विमला पर जैसे ही गंदे पानी का गुबारा फिक कर रिंकू छुपती है वैसे ही विम्ला अपने उपर गुबारों का गंदा पानी देखकर खुद से कहती है सत्या नास हो उसका जिसने होली से मेरे नए कपड़ों को बरवात कर दिया बताओ मैं अपने बेटे के लिए लड़की देखने जा रही थी और मेरे कपड़ों का सत्या नास कर दिया ये सुनकर रिंगों अंजान बनकर घर से बाहर आती है और विम्ला से कहती है विम्ला अंटी आपकी लिए अवाज सुनी तो बह़ार चली आई ये सब किस ने किया आपके कपड़ों पर गंदे पानी का गुबारे किस ने मारा ये भगवान, अच्छे खासे कपड़े गंदे कर दिये विमला अंटी के देखना जरब हूँ, मैं अपने बेटे के लिए रिष्टा देखने जा रही थी और ये देख, किसी कलमुहे ने मेरे कपड़ों का सत्यानास कर दिया बेडा गरगोस का करम फूट जया उसके, जिसने मेरे कपड़ों का सत्यानास किया अरे भिमला अंटी जाने भी दो अब, जाओ अपने कपड़े बदल लो मैं देखती हूँ कौन है आसबास, वैसे तो कोई नजर नहीं आ रहा अचानिक किसने आपके कपड़े गंदे कर दिये? इतना बोलकर रिंको हस्ते हुए अपने घर में चली जाती है कुछ दिल बाद सुभा के समय, रिंको के पड़ोस का एक लड़का जिसका नाम अभे था वो नए सफेद कपड़े पहने इंटर्व्यू के लिए घर से निकलता है जो अपने इंटर्व्यू के लिए जाही रहा था तब ही दिंको उस पर लगातार दो तीन गुबारों की बोचार कर छुप जाती है और जब उस लड़के के कपड़े काले पिले नेले हो जाते हैं तो वो खुद की हालत को देखकर खुद से ही कहता है बताओ अभी तो होली भी नहीं आई और किसी ने मेरे इतने सुन्दर कपड़े को कलरप से भर दिया है अब मैं इंटर्व्यू के लिए कैसे जाऊं मैंने इस से बड़ी मेहनत से ख़़िदा था अब मैं क्या करूँ गुबारे फेकनी के बाद रिंक को बहार निकलती है और उस लड़के से कहती है बताओ किसी ने तुम्हारे कपड़ों पर भी गुबारे फेक दिये लेकिन आज के दिन जिस किसी ने वी मेरे कपड़े पर कलर फेका है बहुत बुरा किया है उसने मेरे साथ बहुत बुरा होगा उसके साथ भी पस मुझे एक बाद पता चल जाए इतना बोलकर वो लड़का भी चला जाता है और रिंकू की खुशी का ठिकाना नहीं होता क्योंकि अब तक उसने बहुत लोगों को अपने गुबारों का निशाना बना लिया था लेकिन अब बारे थी रिंकू की सास गुबारे मार कर छुप जाती है और जैसे ही गुबारे पढ़ती है तो वो अपना हाल देकर जोर से चिला कर कह दी है इतना सुनते ही रिंकू जल्दी से अपने घर से बहा निकल दी है और अपनी सास से कह दी है मा जी पानी ही तो है आप जितना सुना रही हो गुबारे फेकने वाले को उससे तो ऐसा लग रहा है आप पर किसी ने तलवा चला दी हो भला को इतना बुरा भी कैसे बोल सकता है चाहने दो ना मा जी बोल तो तू भी ऐसे ही रही है जैसे ये गुबारा किसी और ने नहीं बलकि तू ने ही मुझ पर फेका हो और अगर ऐसा हुआ तो मैं तुझे घर से बाहर निकाल दूँगी नहीं नहीं मा जी मैं मैं बला ऐसा क्यों करूँगी मैं तो घर के काम कर रही थी और आपकी अवास सुनी तो बाहर आई हूँ इतना कहने के बाद गुंजन घर में चली जाती है और वो देखती है के एक बाल्टी में गुबारे भरे हुए है और वो समझ जाती है के ये काम रिंखू का है अब ऐसे में गुंजन रिंखू को सबक सिखाने के लिए अपनी पडुसन विमला को ये बात बता देती है और अब वो मिलकर रिंकू को सबक सिखाने का फैसला लेते है और विमला गुंजन से कहती है और आखिरकार खोली का दिन भी आ जाता है जिस दिन का इंतिजार हर किसी को होता है और रिंकू को तो कुछ स्यादा ही तभी रिंकू की सास रिंकू को बाहर बिराती है और विमला और उसके आसपोडोस वाले सबी हातों में गुबारा भरकर एक साथ रिंकू के उपर मारनी लगते है और इस गुबारों की बुचार से रिंकू रंग बिरंगी हो जाती है क्योंकि किचड के गुबारे, कोई नाली के गंदे पानी के गुबारे तो कोई colorful गुबारे थे जिसे रिंकू को चोड भी लग जाती है ये देखकर रिंकू चिलाते हुए कहती है मा जी आपने अच्छा नहीं किया पहले तो खुदी मना कर दिया कि मैं होली नहीं खेल सकती और आपने मुझे बहानी से पहार बुला कर मेरा ये हाल कर दिया क्यों वहू तुझे मजा नहीं आया क्या होली खेल कर वो भी पानी वले गुबारे ये इतना पसंद है कि तुझे इस होली के दस दिन पहले ये गुबारे हम सब पर मारने लगी थी और जब मैं अच्छे खासे कपड़े पैन कर बहार निकली थी तो तुने ही तो उस दिन मुझ पर गुबारे मारे थे ना नहीं नहीं आंटी जी कैसी बात करें आप भला मैं क्यों गुबारे मारूंगे आपको मैं तो सब का भला चाहती हूँ लेकिन मेरा भला खुई नहीं चाहता हूँ बुरा ना मानो हो ली है इसलिए तो मैंने ऐसा किया था अब जब आप लोग तो बुरा मान गए तो भला मैं क्या कर सकती हूँ इसमें इतना सुनने के बाद विमला, गुंजन और आसपडोस के कई औरते रिंकू पर गुबारे फेकने लगती है और उसे गुलाल भी लगा देती है और जब रिंकू सब को चिलाते हुए ये बोलती है मुझे तो चोड़ दो मुझे जाने दो मुझे गुबारो से चोट लग रही है मैं आइन्दा से ऐसी हरकत नहीं करूँगी मुझे इस बात का बहुत पष्धावा है जो मैंने किया वो गलत था तो बहू तो भी बुरा ना मान क्यों से ही कहाना मैंने इस तरह से रिंकू को भी सीख मिल जाती है कि जिस तरह वो दूसरों को गुबारे फिट कर टागेट कर तरही थी तो उसे पता चलता है कि कैसा फील होता है दोस्तों अगर आपको ये कहानी पसंद आई तो इसे लाइक करें, शेयर करें और कमेंट करके बताएं कि कहानी में आपको सबसे अच्छा क्या लगा